हेला एरिवान आज बात करते हैं मंगल और उसका इंपक्ट उसकी इफेक्ट्स क्योंकि क्रोडो बार अप्लोड हो है किसी मंगल से कुछ भी घबराने के जूतनीक जैमिनी को छोड कर क्योंकि जैमिनी में क्या है 6th Lord में मार्स है और 11th Lord में मार्स है तो हमेशा जैमिनी का मंगल खतम करते हैं वाइस एंड वर्षा क्या होगा है एन्मिस और फ्रेंड्स अब यहां पर मंगल की पूजिशन देखना है सारा जैमिनी लगन का मार्स जहां जहां पर आएगा कारकतत्व आपने समझना है भवात भवम में भी आपने इसको समझना कारकतत्व को समझना जैमिनी में अगर लगन में मंगल है तो लगन किसका है? कारकतत्व कौन है सूर्य है? तो क्या होगा? सूर्य कहां कहा है स्वामी? थर्ड हाउस का स्वामी है ना? भाई का सुप नहीं है? भाई स्पोर्ट में कभी खड़ा नहीं होगा? पावर पॉजिशन कभी नहीं होगी, गवर्मेंट जोब कभी नहीं होगी, तुकि मंगल खतम कर रहा हूँ चीज को, इसलिए सूरे लगन में ही उचका हो लगता है, यानि काल पुष्क के कुण लेने है, प्लैनेट लेने है, कारकतत्व लेने है, सेकिंड हाउस का कारकतत्व तो कौन है, चीपिटर है, अगर मंगल यहाँ होगा, यह सेवन से एट हो गया, यह लॉंजिविटी आयूग भी घर हो गया, अपनी फैमिली होगी, पतनी के आयूग हो गम करेगा, थर्ड हाउस में हो गया, भाई का सुख नहीं, प्रापर्टी का सुख नहीं, फॉर्थ हा यहाँ पिता का, पिता का हेल्थ इस तरह से बावार भवर में मार्स को देखना है, अब एक भाव के एक रिष्टे को दर्शा आता है, हम किसी का भी भाव उसके साथ जोड़ेंगे, इसनी मुझे जैमिनी का मार्स समिशा है, मैं कैंसलेशन के लिए नहीं पिता का मार्स समि के लग, खेर मैं जैमिनी के मंगल को ही चैपनी करती, मतलम मैचिंग में कहीं जैमिनी और लिप्रा, हलाकि दोनों योग का रख प्लैनेट है, मैं मिला दूं लेकिन मैंने डैवोर्स ही देखा, इसमें भी, ट्वैल्थ हाउस का मार्स अगर होगा तो पतनी सुख नहीं है, भले योग का रख प्लैनेट लिप्रा क्यों ना, है नहीं सुख ना, तो सुख के पीछे हो भागेगा, और जब तक हम कैंसलेशन में नहीं जाएंगे, यानि जैमिनी का मार्स हमें ट्वैल्थ हाउस में ही चाहिए, सुख में चाहिए, यहां फिजिकल रुलेशिंशिप ब यहां मामा का हाउस होग है, यानि अगर छोटा भाई हुआ, ममी का दोसका, वो स्पोर्ट में नहीं हड़ा होगा, सुख हिंदर सेंस लोग पूछते होड़ा, सुख का मतलो लोग यह सोच लेते हैं, कि बृत्य रहेगी, मैं कि बृत्य तो चाहें मंगदर कहीं ही हो, बृत रिष्टा एक ही रह गया है, पैसे का, बाक्की तो मैंने रिष्टे देखे ही नहीं है, आप पैसे से तोड़ा उपर ने चुवए ने, रिष्टे तो अपने आप इर जाते हैं, मतलब यह शास्त्रों में लिखा हुआ था, यह धार्थ हो रहा है, तो सर्प्राइस वाली त हीट करेगा ही करेगा, एक जैमिनी का मार्स हो जो फर्स्ट में हीट करता है, धर्ड में अटेंप्ट कब करता है, जब मार्स एक्साल्टिशन है, अगर मंगल उच का बात है, धर्ड में, धर्ड पढ़ा में जाके अटेंप्ट करेगा, यानि थर्टी सिक्स के बाद अटें क्योंकि गुरुदेव के घर में जाकर वो स्थानबरी बरतन में कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि नहीं कहेगा क्योंकि गुरुदेव का कामें मारना नहीं है, हर कन्यूंक्शन के साथ हमें साथ में काम्बिनिशन लेना, कार्ट कित्वी लेना, काम्बिनिशन लेना, हम किस चीज किस मुद्दे बरबाद कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता नहीं कि जैमनी लगन की शिकायत क्या है, पैसा है, नहीं है, क्योंकि जैमनी में अगर 11th में हो तो गेन और प्रॉफित है, और में कौन देता है राभु मार्स, इसलिए प्रोबेबली कहती हो कि जैमनी में अगर 11th हा, अगर राभु मार्स आ जायना, तो फिर ठीक है, पैसा होगा सुख नहीं होगा, कोई बात नहीं होगी, लेकिन हाँ, तब कहती हूं कि अभी जो चल रहा था, अभी राभु, तो मेश में चल रहा था, जैमनी में ही एक बच्चा आया है, लेकिन मुझे उसके लिए पैसा औ प्लैनेट की सुननी भी पड़ती है, हार कंडिशन तो मारी नहीं होगी, यह हर लगन में होगी, लेकिन लिब्रा गाता मुझे वही कैंसर बालड़ है, अब यह जो सडल मेरे पास आये, तीन लिब्रा जो लगन आया है, तीनों को ही गैंसर है, मतार् पहले मैं कारकत्त्व दोन रही थी, कि अगर लिब्रा है, किस कारकत्त्व पर मुझे जाना है, किस को होगा, जैसे लगन में सूर्य तो पिता को है, सेकिंड हाउस में जुपिटर है, अब जुपिटर जहां-जहां का स्वामी होगा, उस घर के कारकत्त्व को लेना है, अभी तो वोही रिसर्च अभी और रिसर्च का काम बढ़ गया, लेकिन उतना ताइम ही नहीं मिल पा रहा है, तो अभी मेरे पास कोई आए, तो बुला है, मैं गा, मुझे तो लिब्रा और जैमिनी के लावा किसी से डर नहीं लगता, कि कि मैं किसी की मुरित्यू नहीं चाहती, और ना किसी का तो थोड़ा से बस यहां बढ़ लगता है, जितना मर्जी आप के लो मंगल है, मंगल कहीं न कहीं तो होगा, तो मंगल का हो, उन्ची जोगों को बहुत दूर छोड़ा है, वो मेरे एक कॉंसेप्ट में नहीं है, तो मंगल का इंपक्ट, अगर कहीं देखना है, तो आपको नहीं जाकर अपना टास्क ही नहीं पुरा कर सकते, और सबसे बड़ा टास्क क्या है, ग्रस ताश्रा, मैंने इसके उपर कहा, अब मेरे तो खुद मांगलिक थी, मैं तो फोर्थास में, मैं तो हर पंडी ते अलग-लग बात बोली, मंगल ना जाके भूजा करा क्या, ओ ठीक था सब्सक्राम के लिया था, इतना ही बताना था, बस कुछ भी नी था, उसको दोश मिं अड़ा लिया अपने आपको धिया, बलए तब ही जोंकाया रORA, बली नहीं ये तो कहा से लाँत गए पढ़ने की भी तागत होनी चाहिए, पढ़ने की तागत ही नहीं, तो पढ़ कहां से लोगे, मतलब हर चीज मुगो मिस्गाइड करेगी, और तब मैं एस्टोर अगर नहीं थे, इसलिए अगर कोई यह बोलते हैं, आप टॉक्सिक हो, और स्टेट फोरवर्ड हो, यह हो, गाल अभी भी सुनेंगे वो, तो समझेंगे कि शास्त्र मुझे लिखा है, वो किसी नहीं लिखा और किसी ने पढ़के सुनाने की इम्मत तो करी है, और यहां पर हम लेंगी कैंसलिशन, कि जैमेरी का मंगल जहां पर होगा, वहीं मंगल होना चाहिए लड़के-लड़के का, मैं कोई प्लैनेट होना नहीं चाहिए, एक बहुत बढ़ी एक्स्पियेंसे के पीछे, लेकिन मैं अभी शेयर नहीं करने कभी मौका मिला, तो मैं यूट्यूबर भी लाइवा कर आपको बताऊंगी, मैंने बोला ना, कि वो चीज यहां तो आपने यथार्थ देखी हो, आ यासे मैं एकदम से पढके विश्वास नहीं करती हूँ, मैं को पर time लगता है research मोई, काफे चीज-जेस नहीं research करने वाली हैं, लेकिन जितना time मिल पाता है, मैं ज़रूर करती हूँ, बस मैं ऐसे नहीं कि पढके विश्वास करके आगे बतातो, हमारे वही ही चल रहा सब, प्लेस दे उपर कुछ नहीं है, शरीर होगा, तो कैलकुलेशन कभी भी इदर से उधर नहीं होगी, शरीर की कैलकुलेशन है कि शरीर में लीचे क्या करने अए, बस सीपर पकड़ बनागर जलनी है, बाकि सब मिद्स है, वो जिसने जिसपर पकड़ बना के रख़्े हो कि नही और जुख एक बून लेना कि उस नदी के कोई खासियत है तब ही तो गंकासागर में मिली है लेकिन उससे पहले उसमें क्या खासियत है वो लेनी है लेकिन मंदन करना है वो गंकासागर है इसलिए पड़ो सब जब सक्ते का ज्ञान हो जाए तब आप विश्वास भूले इसी तरह आप सच से जुड़ें, मेरे चैनल से जुड़ें, डॉक्टर किरन पावा, अगली बार मिलते एक और सच के साथ, अच्छी बात के साथ, आज का टॉपिक पता नहीं आपको अच्छा लगा है या नहीं लगा है, क्योंकि ये अच्छा लगने वाला, मैंने इसमें कं या नहीं, मैंने हमेशा लिया है, मिलते हैं एक अच्छी सोच के साथ, या सच के साथ, हमेशा वो सच लाने के कोशिश करिए है, बाई